इस वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं और आज के वीडियो में आपको national stock exchange और Bombay stock exchange के बारे में बताऊंगा। इसके बाद स्टॉक एक्सचेंज क्या होते हैं, मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या होता है और sensex और nifty 50 क्या होता है, इन सारे पॉइंट्स को कवर करूंगा। तो आपको वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है ताकि आपसे एक भी पॉइंट मिस ना हो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं स्टॉक एक्सचेंज से, क्योंकि अगर आपको national stock exchange और Bombay stock exchange को समझना है तो आपको इससे पहले स्टॉक एक्सचेंज को समझना होगा। अब चलिए बात कर लेते हैं स्टॉक एक्सचेंज होता क्या है। तो देखिए, अगर आपको किसी कंपनी का शेयर्स खरीदना हो तो आप डायरेक्ट national stock exchange या Bombay stock exchange से नहीं खरीद सकते। इसके लिए आपको सबसे पहले ब्रोकर्स के website पर जाकर वहाँ पे ऑनलाइन डीमैट अकाउंट क्रिएट करना पड़ता है, जिससे कुछ चार्जेज लगते हैं। और जब आपका डीमैट अकाउंट क्रिएट हो जाता है उसके बाद आप शेयर्स को खरीद पाते हैं और आप जिस प्लेटफॉर्म पर शेयर्स को बेच या खरीद सकते हैं उसे स्टॉक एक्सचेंज कहते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग national stock exchange को देखते हैं। National stock exchange उन्नीस सौ बानवे में मुंबई में एस्टेब्लिश किया गया था और यहाँ पर ट्रेडिंग उन्नीस सौ चौरानवे से शुरू कर दी गई और इसमें अभी सोलह सौ से ज़्यादा कंपनीज लिस्टेड है। और अगर मान लीजिए कि आपको national stock exchange में जितनी कंपनियां हैं उनमें से अगर एक कंपनी का शेयर आपको ख़रीदना हो तो यह आपके लिए काफ़ी मुश्किल काम होगा। और इसी मुश्किल काम को हल करने के लिए एक इंडेक्स बनाया गया जिससे हम लोग nifty 50 कहते हैं। अब चलिए जान लेते हैं कि nifty 50 होता क्या है, लेकिन इससे पहले आपको मार्केट कैपिटलाइजेशन समझना ज़रूरी है। तो चलिए इससे पहले हम लोग मार्केट कैपिटलाइजेशन समझ लें। तो देखिए, अगर आपको किसी कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन कैलकुलेट करना है तो कंपनी का एक शेयर का जो मार्केट प्राइस है उसको आप मल्टीप्लाई कर देते हैं कंपनी के पास जितने शेयर है उससे, तो आपका मार्केट कैपिटलाइजेशन कैलकुलेट हो जाता है। तो आप मार्केट कैप को समझ चुके हैं। अब चलिए nifty 50 को समझ लिया जाए। तो देखिए, national stock exchange में सोलह सौ से भी ज़्यादा कंपनी लिस्टेड है, जिनमें से टॉप फिफ्टी ऐसी कंपनियां जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन ज़्यादा है, उन सारी कंपनियों का एवरेज परफॉर्मेंस nifty 50 दर्शाता है, जिससे हम लोग national stock exchange का इंडेक्स मानते हैं। अब अगर आपको national stock exchange में लिस्टेड किसी भी लार्ज कैप कंपनी का ग्रोथ देखना हो तो आप उसे nifty 50 इंडेक्स से कंपेयर करके देख सकते हैं कि यह कंपनी अपने इंडेक्स की तुलना में कैसा परफॉर्म कर रही है।
और हमारे देश का फाइनेंशियल कंडीशन इंडिया में प्रेजेंट जितने भी कंपनीज है उन पर डिपेंड करता है, खासकर जो कंपनीज बड़ी है। अब हम लोग अपने देश का फाइनेंशियल ग्रोथ देखने के लिए हम लोग यहाँ पर स्थित सारी कंपनियों का ग्रोथ एक एक करके नहीं देख सकते और इसीलिए हम लोग nifty 50 इंडेक्स का सहारा लेते हैं, जिससे हमारे देश में प्रेजेंट बड़ी बड़ी कंपनियों का एवरेज परफॉर्मेंस दिख जाता है, जिससे हमारे देश का फाइनेंशियल सिचुएशन भी पता लग जाता है। अब चलिए हम लोग Bombay stock exchange को भी देख लेते हैं। इसे 1875 में मुंबई में एस्टेब्लिश किया गया था, जो एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है और जिसमें 5000 से ज़्यादा कंपनियां लिस्टेड है और इसका इंडेक्स sensex है। अब चलिए हम लोग sensex को भी जान लेते हैं। Bombay stock exchange में लिस्टेड टॉप 30 ऐसी कंपनियां जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन ज़्यादा है, उन सारी कंपनियों का एवरेज ग्रोथ sensex दिखाता है, जिससे हम लोग Bombay stock exchange का इंडेक्स कहते हैं। nifty और sensex दोनों ही हमारे देश का फाइनेंशियल ग्रोथ दिखाते हैं और आपको Bombay stock exchange में लिस्टेड किसी भी लार्ज कैप कंपनी का ग्रोथ देखना है तो आप sensex से कंपेयर करके देख सकते हैं कि कंपनी ने अपने इंडेक्स की तुलना में कैसा परफॉर्मेंस किया है, जिससे आपको किसी भी लिस्टेड कंपनी का शेयर खरीदने में सहायता मिलती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप national stock exchange और Bombay stock exchange को अच्छे से समझ गए हैं और इसी के साथ sensex और nifty को भी। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए और अगर मेरी वीडियो आपके लिए कुछ वैल्यू ऐड करती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप तक पहुंच सके।